कई लोगों ने डाउनलोड किया है और हमारे बीच काविया सर आए हैं तो मैं काविया सर को मंच पर अबन्दित करता हूँ आरजी काविया सर जो हमारे पागे स्वर जिली के रहने वाले हैं और देहरा दून में उनका स्टूडियो है ओहो रिडियो स्टूडियो मेरे हिल की दडगन लोग बोलते मेरे दिल की अडगन और काविया सर बोलते मेरे हिल की दडगन जोड़ता तालिया यार नभुदाई तो सर मत बोला करो आप ये इतना खोर्ड सिचूएशन कर देते हैं तस नहीं करी करो पहली तो सबू के पहला प्रणाम, लाइट इतनी जादा, अब ठीक है, जा जा तक, दिखाई दे रहा हूं है पीछे खलो को, तो जो मेरे से जादा बड़े हैं उमर में, उनको पहला प्रणाम, और मेरी उमर की जो पापा की परिया हैं उनको हाई, हाँ मैं जानता हूँ मम्मी के मगरमच भी आये है इतर तो बहुत अच्छा लगा यहां पे आके और मैं देख रहा था बैक्स्टेज अभी इतनी उसुरत इन लोगों ने पुफॉर्मेंस दी अरे मैं उस टाइप का नहीं हूँ लड़कों कम से कम तुम तो सीटी मत मारो ब्या होगो उसीले मेरा तस नी करो यार यहां यह बात कहके मैंने तुमारे लिए रस्ता क्लियर कर दिया ताकि मान लो गलती से किसी लड़की के माबाप का ध्यान जा रहा हो तो कहें अच्छा छोड़ो आच्छा तो जोहार मौत समा आने की बड़ी इच्छा थी क्योंकि पिछले कई सालों से नबुदा हो गरा इन लोगों के फेस्वूप पेज से मैं देखता रहता था और बड़ी खुशी होती है मैं अभी अपनी टीम से हमारे प्रमोद रावज जी हमारे अरजुन भाई युवराज ये सब लोग मैं इनसे एकी चीज़ कह रहा था कि मतलब इतना खुबसूरत ये प्रोग्राम और वहां जो हमारी प्रदेश की राज़दानी है ना वहां देरादून में भी इतने अच्छे प्रोग्राम नहीं होते है और इतनी अच्छी ओडियंस अभी पीछे हमारी माता जी उशा जी नेकी जी की जो वाइफ हैं वो भी कि ये जो कोशिशे हैं देखिए पहाड वो हमारी जड़े हैं हम किसी भी शहर में रहते हूं मैं ये कहता हूं कि देखिए जब आप शहरों में ये आपनी सस्कृति से दूर जाते हैं गमले में लगे हुए पहुते हैं थोड़ी बहुत हवा में गिर जाते हैं जो जमीन में गड़े हुए पेड़ होते हैं ना कितने वादी तूपान आ जाए वो हिलते नहीं है और जड़ों से मेरा मतलब है इस तरह के प्रोग्राम से जो हमर पचांड चूँ हमर बोली भाशा चूँ हमर रहन साहन चूँ इतनी बड़िया पोशाक है और मैं जब आ रहा था तो हमारे ओहो रेडियो में अक्सर गाने चलते रहते हैं मैं उस तरफ गया नहीं हूँ लेकिन केलाश भाई का एक इतना खुबसूरत गाना नवुदा के चैनल से हो चलता है हमारे यहां पे अहारे मेरा मुंशारा रंगिलो मेरा जोहारा इतना खुबसूरत है उसके लावा एक गाना वैसा का मेरा मुंशारा तो बहुत खुबसूरत लगता है वो जोहार वैली के बारे मैंने बहुत सुना हुआ है मैं आप सभी लोगों को बहुत शुब कामना ये दे रहा हूँ और हर बार आएंगे और अगली बार और जोश के साथ इसको और जादा लोगों तक हम पहुँचाएंगे आज आप सब लोग यहां हमारे गड़रत श्री नरेंदर सिंग नेगी जी को सुनने के लिए आए हूए है संगीत ताड़ के कैड़्मी आवार्ड से वो सम्मानेत है एक बार जोरदार तालिया उनके लिए हो जाए तो उनको हम सब लोग सुनेंगे उसके बाद हमारे प्रहलात मेरा जी को सुनेंगे मैं भी यहाँ बैटा हूँ और आप लोगों से फिर जल्द मुलाखात होगी बागी आप लोग जितने यहाँ पे आये हैं अब जब मैं आया हूँ तो एक चीज आप लोगों से माग के जा रहा हूँ और मुझे लगेगा कि आप लोग निराश्ट नहीं करेंगे वो यह है जिन लोगों ने ओहो रेडियो डाउनलोड नहीं किया है लोग कहते हैं ओहो का मतलब क्या है तो ओहो का वही मतलब है ओहो जो हम पहाण में कहते हैं और अंग्रेजी में है अवर हिमाले एन ओनलाइन रेडियो यानि कि हमारा पहाड़ी अपना ओनलाइन रेडियो तो आप लोग जरूर से उसको डाउनलोड कीजिए क्योंकि यही आपके और हमारे क्योंकि यही आपके अपके और मिया दन्जय các भी साथ क्योंकि कि यहींege कि यहीं उसके का दो कि यह सकता ।